नाबालिक से बलातकार की रिपोर्ट लिखवाने के लिए पुलिस ने रिश्वत की मांगी मामला सिवनी का है ऐसे में सेना का एक जवान पिडित परिवार को नैज दिलवाने के लिए पुलिस अधिक्षक से गोहार लगाने पहुछा सिवनी के आदे गाहों के खुबी रहयत गाहों में एक युवक ने नवालिक लड़की को अपनी हवस का शिकार भना लिया जिसकी रिपोर्ट दर्ज करवा ने परीजन आदे गाहों पुलिस स्टेशन पहुचे जहां ठाने में पदस A.S.I. राजेश दुबे ने रिपोर्ट दर्ज करने के लिए 5,000 रुपे की रिश्वत की मांग की इस मामले में पीडित परीजनों ने S.P. से गोहार लगाते हुए नियाई की मांग की है रिपोर्ट लिखने की एवर्ज में रिश्वत ना देने के चलते पीडिता की रिपोर्ट दर्ज नहीं की गई पुलिस अधिक्षक सिवनी को लिखे आवेदन में पीडित परिवार के साथ सेना का एक जवान गौरी शंकर ने मात साथ किया इस जवान ने बताया कि मामले को गंभीरता से लेते हुए स्पी कार्याले पहुँच कर शिकार दर्ज करवाई गई है सायक पुलिस अधिक्षक ने इस पूरे मामले में जांच का आश्वाशन देते हुए पीडिता की एफायर दर्ज कर ली है मैं आर्मी में हूँ बट ये जो प्रार्थी है प्रार्थी मेरे पास आया अपने रिलेटिव के साथ बोला कि पुलिस विभाग तो पैसे ले रही रिपोर्ट के लिए एफार आई करने के लिए रिपोर्ट के लिए रही मैंनों किस तारीक हो गए आप रिपोर्ट कराने उ लुकास पे थे तो उसके अनुसार उन्होंने रिपोर्ट नहीं लिखी और जो उसके पदस्त थे जुनियर एक दुबे जी थे राजिस दुबे उनके द्वारा इनको पैसी की डिमांड की गई तब जाके मैंने इनसे कहा कि चलो मैं सेना का आदमी हूं आपके लिए हेल्प कर सकता हूं थोड़ा बहुत तब जाके मैंने तेरह तारिक में इनकी रिपोर्ट दर्जी कराई उन्हीं का एक आदेगाउ ठाने से थाना छेटर के इंतरगत रहने वाले परिवार आया हुआ था और उनके साथ एक खार्मी परशन था उनके तरह शिकायत की गई कि जो एक कार आने की जाईगे वहां पदत ऐसा ही दौरब पैसे की मांगी वह सारे तत्थी जो है आवेदन दिया है तो वह सारे तत्थी उसमें चाज के अंतरगत आएंगे संगीत की स्वद लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सड़कों तक गाउ से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राज़डीती से उटमीती त तखल न्यूद आप क्या है?